नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। भोजपुरी सुपरस्टार Pawan Singh इन दिनों भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादव के साथ विवादों को लेकर चर्चा में हैं। आपको बताएं कि पिछले दिनों Pawan Singh के एक डाई हार्ड फैन ने खेसारी लाल के साथ काफी गाली गलौज की थी, उन्हें धमकी भी दी थी। लगातार इन दोनों का जो विवाद है वो भोजपुरी इंडस्ट्री में छिड़ता हुआ नजर आ रहा है। फैंस की तरफ से लगातार रिएक्शंस और कमेंट्स निकल कर आ रहे हैं। मामले ने तब तूल पकड़ ली जब Pawan Singh के एक फैन ने खेसारी लाल यादव के साथ इस तरीके का बर्ताव किया और अब Pawan Singh का एक Facebook पोस्ट सामने आया है जो उनके द्वारा आज सुबह सुबह किया गया। इसमें उन्होंने bihar सरकार से नए कानून की मांग की है। पहले आप इस पूरे Facebook पोस्ट को देखिए कि क्या कुछ कह रहे हैं पवन। Pawan Singh ने Facebook पर पोस्ट करके लिखा है कि bihar की सभ्यता संस्कृति में भोजपुरी का बहुत ही बड़ा महत्व है। अब गीत संगीत के माध्यम से जिस तरह जातिवाद का जहर बोया जा रहा है उस पर अंकुश लगना चाहिए, नहीं तो bihar की प्रतिष्ठा ना धार्मिक स्तर पर, ना सामाजिक स्तर पर और ना ही राजनैतिक स्तर पर बचाया जा सकता है। भोजपुरी भाषाई कुछ कलाकारों की वजह से bihar में जातिगत उन्माद ना फैले, इसके लिए आप चूंकि हमारे bihar की आत्मा की तरह हैं, इसीलिए आपसे आदर सहित अनुरोध है कि कैबिनेट के माध्यम से शीघ्र कोई ऐसा कानून bihar में लाने की कृपा करे जिससे भोजपुरी भाषा की गरिमा और bihar के अस्तित्व को बचाया जा सके। ये Facebook पोस्ट Pawan Singh के तरफ से किया गया है जो कि bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए है। आपको बताएं कि भोजपुरी पावर स्टार Pawan Singh पिछले कुछ दिनों से लगातार खेसारी लाल यादव के साथ विवादों को लेकर चर्चा में है। बीते दिनों पवन के एक फैन के द्वारा खेसारी को धमकी और गाली गाली गलौज भी दी गई थी, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ था, जिसके बाद से मामले ने काफी तूल पकड़ ली। bihar में इनके फैंस के बीच लग, लगातार राजपूत बनाम यादव हो गया है। ऐसे में इस पर सभी को पावर स्टार के रिएक्शन का बेसब्री से इंतजार था, जो कि अब खत्म हो गया है और उन्होंने सरकार से नए कानून की मांग की है और उन्होंने bihar में जातिवाद का आरोप भी लगाया है। Pawan Singh ने अपने Facebook पोस्ट के जरिए bihar में नीतीश सरकार से नए कानून की मांग की है और जातिवाद के फैल रहे जहर को रोकने की बात कही है। उन्होंने अपने पोस्ट को नीतीश कुमार को टैग करते हुए उक्त बातें भी लिखी हैं। इस पर लोगों के भी कई तरह के रिएक्शंस आए हैं और फैंस ने भी एक्टर का समर्थन किया है। हालांकि कमेंट बॉक्स में जातिवाद का समर्थन ना करने के भी ढेरों कमेंट्स देखने को मिले हैं। साथ ही Pawan Singh के खिलाफ भी कमेंट्स देखने को मिले हैं। एक्टर की पोस्ट सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रही है। दरअसल आपको बताएं कि Pawan Singh और खेसारी लाल यादव को लेकर विवाद तब खड़ा हुआ जब नेपाल की टैटू गर्ल सौम्या पोखरेल ने एक इंटरव्यू में Pawan Singh को पहचानने से इनकार कर दिया। इसके बाद Pawan Singh फैंस ने उन्हें गालियां और उनके लिए अपशब्द का इस्तेमाल किया था। इसी मामले को लेकर खेसारी लाल यादव लाइव आए थे और उन्होंने सौम्या को गलत शब्द बोलने वाले को जमकर लताड़ा था, जिसके बाद धमकी देने वाले शख्स का वीडियो भी सामने आया था।
शख्स के धमकी देने के बाद खेसारी लाल यादव ने उसका एक वीडियो ट्विटर पर शेयर किया था, जिसमें उसके, उसे एक्टर को भद्दी गालियां देते हुए सुना जा सकता था। उसके वीडियो को शेयर करने के साथ ही एक्टर ने bihar सरकार और पुलिस से मदद की गुहार लगाई थी। फैंस ने भी एक्टर का जमकर सपोर्ट किया था। खेसारी ने इंटरव्यू में भी यह भी कहा था कि अगर उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई तो वो bihar को छोड़ देंगे। तभी से सोशल मीडिया पर राजपूत बनाम यादव हुआ पड़ा है। दोनों के फैंस आमने सामने हैं और जमकर गाली गलौज की जा रही है। खेसारी लाल यादव और भोजपुरी के पास स्टार Pawan Singh के बीच विवाद बढ़ता ही जा रहा है। मामले ने तूल पकड़ ली है और अब Pawan Singh के रिएक्शंस का इंतजार था सभी को। रिएक्शन निकलकर सामने आ चुका है। Pawan Singh के द्वारा आज अहले सुबह एक Facebook पोस्ट किया गया है, जिसमें उन्होंने bihar में हो रहे जातिवाद का आरोप लगाया है और bihar सरकार से ये अपील की है कि bihar में कैबिनेट के माध्यम से ऐसा कानून पास हो जिसमें जातिवाद ना हो। जातिवाद जो चल रहा है उसे पूरी तरीके से bihar में खत्म किया जाए। bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से उन्होंने अपील की है कि एक नए कानून को bihar में लागू किया जाए जो जातिवाद के खिलाफ खड़ा हो। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।